मित्रों, हम नवनिर्वाचित और नवगठित कार्यकारिणी की बैठक में आज सब लोग एकत्र आए हैं। वर्चुअल मीटिंग के माध्यम से विचारों का आदान प्रदान हो रहा है। ऐसी परिस्थिति में मैं एक बात ज़रूर सभी कार्यकर्ताओं के साथ कहना चाहूँगा कि कार्यकर्ताओं को अपनी उपयोगिता और योग्यता इस पर भरोसा रखने की आवश्यकता होती है और योग्यता को हम जितना अपना बढ़ा सकते हैं आत्मचिंतन करके उसको भी हमको बढ़ाने की आवश्यकता होती है। हम परिवर्तन के वाहक हैं, हम परिवर्तन के दूत हैं और अगर हम परिवर्तन के वाहक और दूत हैं तो सबसे पहली बात होती है कि कार्यकर्ता आत्मचिंतन के साथ अपनी उपयोगिता बढ़ाए, अपनी योग्यता बढ़ाए और इसके साथ-साथ अपनी स्वीकार्यता बढ़ाए और स्वीकार्यता के साथ-साथ अपना प्रभाव बढ़ाए और प्रभाव के साथ-साथ अपने परिपक्वता का भी दर्शन कार्यकर्ताओं को हो, इस बात को हमको चिंतन करना चाहिए। आज जब हम कार्यकारिणी की बैठक में बैठे हैं तो मुझे लगता है कि सभी कार्यकर्ताओं को आत्मचिंतन करते हुए इन पांच बातों के बारे में चिंता करनी चाहिए। हमारी योग्यता कैसी है, हम अपनी योग्यता कैसे बढ़ा सकते हैं, पार्टी के काम में हम अपनी उपयोगिता कैसे बढ़ा सकते हैं, पार्टी का काम करते करते हम अपना प्रभाव कैसे बढ़ा सकते हैं और इसके साथ-साथ हम अपने आप को तजुर्बे के साथ कैसे परिपक्व बना सकते हैं, इस बात का हमको चिंतन करना चाहिए।